नमस्कार आप देख रहे हैं, मैं हूँ माही और आज हम बात करने जा रहे हैं क्या पार्टन सीटों पर प्रत्याशी चैन को लेकर बीचे भी कारे करता विरोध कर रही हैं? दरसल खबर यह है कि गुजरात में पार्टन और बायाट विधानसबा छेतरों के लिए उमिद्वारों के चैन के विरोध में स्तोंवार को सेक्रो भारती जनता पार्टी के कारे करता गानी नगर में पार्टी के मुख्याले पर एकत्र हुए जहां एक और पांच दिसम्बर को मद्दान होने वाले हैं वही बयार से टिकट दिया गया लेकिन अब तक पार्टन के उमिद्वारों की घोषना अभी बाकी है हालांकि अटकले तेज हो रही है कि पार्टी बंसरकांट के मूल निवासी डॉक्टर राजूल देसाई को चुनेगी जो राश्ट्रे महिला आयोग के साथ-साथ गुजराद राज्यबाल अधिकार आयोग के पुरूश अदत से भी हैं विरोध कर रहे बाजबा कारी करताओं ने कहा कि देसाई पार्टन निवासियों के लिए एक बाहरी हैं टिकट तो उन लोगों को दिया जाना चाहिए जो छेदर से संबंद रखते हैं जैसे कि पुरू विधायक राण्षोट, देसाई या नेता केसी पटेल वही भार्टी जंता पार्टी ने सोमवार को अम्तने उमीदवारों की तीसरी सूची जारी की पुरू में कॉंग्रेस पार्टी से जुड़े अलपेस ठाकोर को गानी नगर दक्षिन के मैदान से उतारा गया अलपेस ने पिछला चुनाव राधनपूर से लड़ा था लेकिन 2019 के बाद उपचुनाव में अपनी राधनपूर सीट हार गए वही तीसरी सूची के साथ भाश्वा ने अब तक 182 सदस्ती राज्य विधानसवा चुनाव के लिए अब तक 188 सीटों के लिए उमिदवारों का नाम दिया अब वही बात करे पार्टी के वरिष नेदा और केंदरी ग्रह मंत्री अमिद्शाह की तो अमिद्शाह ने सूमवार को कहा की अगर बीजेबी अगले महीने होने वाले विधानसवा चुनाव में वहमत हासिल करती है तो पुपेंद्र पटेल गुजरात के मुख्य मंत्री बने रहेंगे पुपेल पटेल ने सितंबर 2021 में मुख्य मंत्री के रूप में विजरूप प्रानी की जगा ली वह घाटोल दिया निर्वाशन छेद्र से पहली बार विदायक है उन्हें उसी सीट से फिर से नामन्कित किया गया ऐसी ही तमाम जानकारियों से जुड़े रहने के लिए देखते रहें MGB Digital India चैनल को सब्सक्राइब करें अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं धन्यवाद